हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर किसी एम्प्लॉय की Promotion हुई है तो उसकी हम pay fixation कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कई चेकर क्या करते हैं कि अगर Promotion हुई है तो Transactions में जाके Future Transactions में और फिर Future ट्रांजैक्शन में जाके यहाँ पे फाइनेंशियल upgradation में उसकी एंट्री कर देते हैं। यहाँ भी करते हैं तो उसमें भी एंटर कर देते हैं रिमार्क्स में कि financial upgradation not counted for ACP and promotion. तो ऐसी गलत एंट्री आप ना करें, फिर बाद में ACP में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि एक बार एंट्री करने के बाद अगर वो एंट्री फ्रीज हो गई तो आपको अनफ्रीज करवाने के लिए भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर किसी एम्प्लॉय की Promotion हुई है तो उसकी पे फिक्स करने के लिए आप Transactions में जाएंगे, Transactions में DDO Transactions और DDO Transactions में ऑप्शन है pay fixation का। pay fixation में जाके फिर से pay fixation पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे pay fixation में pay fixation टाइप सेलेक्ट करनी है हमें। अगर स्टार्टिंग से आप पे फिक्स कर रहे हैं तो फ्रेश एंट्री, अगर किसी पहले वाली एंट्री को रिवाइज करना है तो रिवाइज ओल्ड, ओल्ड एंट्री। तो फ्रेश पे क्लिक करने के बाद यहाँ से टाइप आ जाएगी आपके पास, general pay revision है, not counted for ACP promotion. तो ये सिलेक्ट करने की गलती तो ना करें Promotion पे। ACP है तो ACP सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम इस वीडियो में Promotion पे पे फिक्स करने की वीडियो बना रहे हैं तो हम ऑन Promotion सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से ऑन Promotion सेलेक्ट करने के बाद जिस जिस एम्प्लॉय की Promotion हुई है उनके नाम यहाँ पे आपके सामने शो कर देगा ये। तो जिस भी एम्प्लॉय की आप पे फिक्स करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। ये स्क्रीन ओपन होगी आपके सामने। उसके बाद आप ऑर्डर नंबर एंटर करेंगे, जो भी pay fixation का ऑर्डर है या फिर Promotion ऑर्डर भी एंटर कर सकते हैं आप। उसके बाद ऑर्डर डेट, इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ऑर्डर डेट जो है उसके उससे पहले की सैंक्शन डेट होनी चाहिए। आप सेम डेट भी रख सकते हैं। अगर यहाँ पे सैंक्शन डेट बाद की डालते हैं हम तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। उसके बाद प्लेस, प्लेस में जिस ऑफिस में भी वो एम्प्लॉय वर्किंग है वहाँ का नाम डाल देंगे आप। यहाँ पे ऑर्डर में वैसे तो जो ऑर्डर आपने बनाए हैं वो ऑर्डर टाइप करने होते हैं प्रॉपर, क्योंकि ये नोटिंग ड्राफ्टिंग की तरह ही है जो ये ऑर्डर का ऑप्शन दिया गया है इसमें। लेकिन फॉर द टाइम बीइंग आप ये भी एंटर कर सकते हैं रिमार्क्स, जैसे हम रिमार्क्स देते हैं एक दो लाइन के। तो ये एंटर करने के बाद यहाँ पे एंटर करना है कि किस डेट से हम उसको ग्रांट कर रहे हैं फाइनेंशियल upgradation, जो उसकी पे फिक्स कर रहे हैं। यहाँ पे दिखाएगा आपको पुराना pay scale उसका। उसके बाद यहाँ से हमें सिलेक्ट करना है उसका नया pay scale। तो जिस pay scale में हम अब हमें उसकी पे फिक्स करनी है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे बेसिक पे सिलेक्ट करेंगे हम, Promotion के बाद उसकी बेसिक पे कितनी है। बेसिक पे एंटर करने के बाद यहाँ पे ये मैंडेटरी नहीं है ऑर्डर टू फिल करना।
ऑर्डर बाई में एंटर करेंगे हम जिस भी ऑफिसर ने ऑर्डर किए हैं पे फिक्सेशन के। उसके बाद ये जो कॉलम्स हैं सीसी और टू अदर्स इंटरनल डिस्ट्रीब्यूशन के, ये होते हैं जो हम एंडोर्समेंट वगैरह लगाते हैं और जो हम जो ऑर्डर बनाए हैं उसको हम जिसको फॉरवर्ड करते हैं उसके एंटर करने के। इसको आप एंटर करना चाहें तो कर भी सकते हैं, नहीं तो ये भी मैंडेटरी नहीं है। तो ये डिटेल्स एंटर करने के बाद फिर हम इसको सेव कर देंगे। तो ये रिकॉर्ड सेव हो चुका है। सेव करने के बाद हमें जनरेट ऑर्डर पे क्लिक करना है। ये पे फिक्सेशन के ऑर्डर जनरेट हो चुके हैं, pay fixation on promotion. इसके बाद अगर आप DDO Transactions में जाके पे फिक्सेशन पे दोबारा चेक करते हैं तो वो नाम यहाँ से हट जाएगा जिस भी एम्प्लॉय की आप पे फिक्स करेंगे। इसको आप चेक कर सकते हैं Future Transactions, Future Transactions में जाके। तो जैसे कि ये Promotion की एंट्री है और फाइनेंशियल upgradation पे आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे ऑन Promotion की एंट्री आ चुकी है इसमें। तो ये था प्रोसेस Promotion पे हम किसी एम्प्लॉय की पे फिक्स कैसे कर सकते हैं। अगर आप इस तरीके से ना करके डायरेक्ट फाइनेंशियल upgradation में आके यहाँ से ऐड करते हैं तो पे फिक्स तो आपकी वो वहाँ से भी हो जाएगी, for the time being salary भी ठीक बनने लग जाएगी, लेकिन यहाँ पे आपकी पेंडेंसी में शो करता रहेगा। जो हम रिपोर्ट लेते हैं HRMS की कि कितनी एंट्रीज पेंडिंग है हमारी, तो उसमें यहाँ पे शो करता रहेगा ये ये चीज़ें आपकी पेंडिंग हैं। जैसे ये कुछ एम्प्लॉई हैं मेरे जिनके नाम अब भी शो हो रहे हैं यहाँ पे, इनकी सैलरी ठीक आ रही है क्योंकि इनकी pay fixation Future Transactions में जाके कर दी गई है, जबकि की जानी थी यहाँ से। तो Promotion की या फिर ACP की जो भी पे फिक्सेशन है वो आप DDO Transactions में जाके पे फिक्सेशन से ही करें, अदरवाइज़ ये पेंडेंसी शो करता रहेगा। तो ये था process on promotion pay fixation करने का HRMS में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।